जय हिंद। स्वागत है आप सबका मेरे channel MiscelMe पर। मैं हूं आपकी होस्ट तमन्ना मंगलानी। यहाँ पर हम ज्यादातर इतिहास के विषय पर ध्यान देंगे और हमारी history में घटी घटनाएं जो आज तक अनसुनी रह गई हैं उनका खुलासा करेंगे। तो चलिए हम हमारा आज का कार्यक्रम शुरू करें। दोस्तों, आज जिस आजादी का हम लुत्फ उठा रहे हैं उसकी झलक भी पाने के लिए ना जाने कितने भारत के वीर और वीरांगनाओं ने अपनी जान की कुर्बानियां दी हैं। ऐसे कई स्वतंत्रता सेनानी हैं जिनके नाम को इतिहास के पन्नों ने उजागर नहीं किया, लेकिन आज मैं एक छोटी सी कोशिश कर रही हूँ जिससे आप उन वीर सेनानियों में से एक वीरांगना के बारे में जानेंगे जो हमारे भारत के लिए बड़ी ही खामोशी के साथ वो कर गए जो शायद ढोल नगाड़े पीट कर भी कोई नहीं कर सकता। दोस्तों, आपने Netaji SubhashChandraBose के बारे में तो काफी कुछ सुना ही है, लेकिन क्या आप नेताजी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी उस महिला के बारे में जानते हैं जो अक्सर हमें तस्वीर में दिखती है? जी हाँ, मैं Captain(Dr.)Lakshmi Sahgal जी की बात कर रही हूँ, जो राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाली पहली भारतीय महिला थी। लक्ष्मी जी एक स्वतंत्रता सेनानी, डॉक्टर, सांसद और समाज सेविका थी, जो एक उत्कृष्ट और अनंत विरासत इस देश को दे के गई। बचपन से ही ब्रिटिश शासन के जुल्मों को देख लक्ष्मी के मन में स्वतंत्रता की चिंगारी जलने लगी थी। लक्ष्मी जी का वास्तविक नाम लक्ष्मी स्वामीनाथन था। उनका जन्म 24 अक्टूबर 1914 में मद्रास, प्रेजेंट डे चेन्नई में हुआ था। उनके पिता का नाम एस स्वामीनाथन तथा माता का नाम ए वी अम्मुकुट्टी था। उनके पिता हाई कोर्ट में प्रसिद्ध वकील थे और माता समाज सेविका थी। यहाँ मैं आपका ध्यान केंद्रित करना चाहूंगी कि लक्ष्मी जी की माता केरल के जाने माने स्वतंत्रता सेनानी परिवार से ताल्लुक भी रखा करती थी। लक्ष्मी जी ने क्वीन मैरी कॉलेज से ग्रेजुएट किया और सन 1938 में मद्रास मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की डिग्री हासिल की। उसके एक साल बाद ही उन्होंने गायनेकोलॉजी की डिग्री हासिल की। डॉक्टर लक्ष्मी ने कस्तूरबा गांधी हॉस्पिटल में डॉक्टर के रूप में काम भी किया हुआ है। उनके बचपन में जब महात्मा गांधी ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार का आंदोलन किया, तब लक्ष्मी जी ने उसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा भी लिया था। वो शुरुआत से ही भावुक और दूसरों की मदद करने वाली थी। उनका कहना था कि यह गुण उन्हें अपनी माता से मिले हैं। गौरतलब है कि माता-पिता से मिली शिक्षा और परिवार में जो वातावरण होता है उससे एक इंसान के जीवन पर क्या प्रभाव होता है, वो हम लक्ष्मी जी की जीवनी से देख और समझ सकते हैं।
मैं यहाँ रुककर सभी पेरेंट्स से यह अनुरोध करना चाहती हूँ कि उन्हें शिक्षा के अलावा वो भी सिखाएँ कि वो किस प्रकार एक सकारात्मक सोच रख सकते हैं और हमारे भारत देश की प्रगति और स्वाभिमान बढ़ाने के लिए क्या योगदान दे सकते हैं। Lakshmi Sahgal ने अपनी किताब my days in the Indian National Army में लिखा है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान अंग्रेज़ सेना में डॉक्टर्स की भर्ती हो रही थी। लक्ष्मी अंग्रेज़ सेना का हिस्सा नहीं बनना चाहती थी। सिंगापुर में उनके कुछ रिश्तेदार थे, इसलिए वो सिंगापुर चली गई। वहाँ जाकर उन्होंने अपनी मेडिकल प्रैक्टिस भी शुरू कर दी थी। लक्ष्मी जी ने सिंगापुर में गरीब और माइग्रेंट भारतीय मजदूरों के लिए एक चिकित्सा शुरू कर दिया था। निशुल्क इलाज के अलावा डॉक्टर लक्ष्मी भारतीय स्वतंत्रता संघ की सक्रिय सदस्य भी बनी रही थी। सोचने वाली बात है दोस्तों कि वो एक क्वालिफाइड डॉक्टर थी और चाहती तो ब्रिटिश राज में उन्हें एक अच्छी खासी पोस्ट आसानी से मिल जाती। वहाँ वो एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सकती थी, लेकिन लक्ष्मी जी ने वो रास्ता नहीं चुना। उन्होंने वो रास्ता चुना जहाँ वो जरूरतमंदों की मदद करे और हमारे देश के लिए अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाकर अपने जीवन में जो भी संघर्ष करना पड़े उसके लिए हमेशा तात्पर्य रहे। सेकेंड जुलाई 1943 में भारत के आज़ादी की मशाल लिए Netaji SubhashChandraBose जब सिंगापुर आए तो डॉक्टर लक्ष्मी उनके विचारों से इतनी प्रभावित हुई कि उन्होंने नेताजी को अपनी एक घंटे की मुलाकात में यह इच्छा जता दी कि वह उनके साथ भारत की आज़ादी के लड़ाई में उतरना ही चाहती हैं। लक्ष्मी जी का यह जज्बा देख नेताजी ने उनके नेतृत्व में Rani Jhansi Regiment बनाने की घोषणा कर दी। इस रेजिमेंट की खास बात यह थी कि इसमें वह वीर नारियाँ शामिल की गईं जो देश के लिए अपनी जान न्योछावर करने को भी तैयार थी। Azad Hind Fauj या Indian National Army की Rani Jhansi Regiment का हिस्सा बनने के लिए हज़ारों महिलाओं ने आवेदन भेजे। 8 जुलाई 1943 को रेजिमेंट में महिलाओं की भर्ती शुरू हो गई थी। 1500 स्वतंत्रता सेनानी तथा 200 नर्सों को रेजिमेंट में शामिल कर लिया गया। 22 अक्टूबर 1943 में लक्ष्मी जी ने Rani Jhansi Regiment में कैप्टन पद संभाला और 23 अक्टूबर 1943 को रेजिमेंट की ट्रेनिंग सिंगापुर और रंगून में शुरू हुई। तीन महीने की कड़ी ट्रेनिंग में लक्ष्मी समेत अन्य सभी सेनानियाँ खाकी पैंट और बुश शर्ट पहन थी। सभी ने अपने बाल काट कर छोटे भी करवा लिए थे।
अपनी वीरता, साहस और जज्बे की बदौलत Captain Dr. लक्ष्मी को कर्नल का पद मिला। कर्नल होने के बावजूद लोगों में उनका नाम कैप्टन लक्ष्मी के रूप में ही याद रखा जाता है। दोस्तों, यहाँ एक अहम बात यह है कि लक्ष्मी जी एशिया की पहली महिला थी जिसे कर्नल का पद मिला था। इसके साथ वो आजाद हिंद सरकार की पहली अस्थायी महिला सदस्य भी बनी। वो Indian National Army की अधिकारी तथा आजाद हिंद सरकार में महिला मामलों की मंत्री भी थी। NetajiSubhashChandraBose के साथ कंधे से कंधा मिलाकर सेना में रहते हुए कैप्टन लक्ष्मी ने कई सराहनीय काम किए। उन्हें कई मुश्किल काम दिए गए थे, जैसे कि फौज में महिलाओं को भर्ती होने के लिए प्रेरित करना, अंग्रेजों से मोर्चा लेना आदि। कैप्टन लक्ष्मी ने इन जिम्मेदारियों को बखूबी निभाया। दोस्तों, गौर करने वाली बात है कि जिस जमाने में औरतों का घर से निकलना भी मुश्किल था, उस समय उन्होंने 1500 महिलाओं की एक फौज तैयार कर दी, जो कि एशिया में अपनी तरह ही की पहली रेजिमेंट थी। कैप्टन लक्ष्मी के नेतृत्व में Rani Jhansi Regiment ने कई जगहों पर अंग्रेजों से मोर्चा लिया। उन्होंने ब्रिटिश राज को बता दिया कि भारत देश की नारियां चूड़ियां तो पहनती हैं, लेकिन समय आने पर वह बंदूक भी उठा सकती हैं और किसी भी मायने में उनकी तुलना पुरुषों से कम नहीं है। अब हम बात करें बर्मा के युद्ध की, तो बर्मा के मध्य तक ही Rani Jhansi Regiment बढ़ पाई थी। इम्फाल में Azad Hind Fauj ने जापानी आर्मी के साथ मिलकर हमला किया था। इस युद्ध में अंग्रेजों से फौज की बुरी तरह से हार हुई थी और हार कर उस रेजिमेंट को लौटना पड़ा था। अंत में Rani Jhansi Regiment को समाप्त कर दिया गया। हालांकि रेजिमेंट की एक भी महिला सिपाही वापस जाने को तैयार नहीं थी, बल्कि रेजिमेंट की हर एक महिला ने अपने खून से साइन कर नेताजी को पिटीशन भेजा, जिसमें उन्होंने खुले तौर पर लिखा कि वो युद्ध में पीछे हटने के बजाय युद्ध में मरने को तैयार हैं। इस दौरान कैप्टन लक्ष्मी ने Azad Hind Fauj के एक अस्पताल में अपनी सेवा देने का निर्णय लिया। वहां लक्ष्मी जी आईएनए के घायल लोगों को इलाज करती। नेताजी ने एक दिन उस अस्पताल के दौरे किए और दूसरे ही दिन अंग्रेजों ने उस अस्पताल को नष्ट कर दिया। ज्यादातर मरीज उसमें मर गए। जो बच गए उन्हें बैलगाड़ी द्वारा रंगून ले जाते समय अंग्रेजों ने बीच रास्ते में पकड़ लिया। यह घटना जून 1945 में हुई थी। कैप्टन लक्ष्मी को गिरफ्तार करके रंगून में नजरबंद कर लिया गया। मार्च 1946 में उन्हें भारत वापस भेज दिया गया। 1947 में लक्ष्मी जी ने प्रेम कुमार सहगल से विवाह किया और कानपुर में स्थायी हो गई।
23 जुलाई 2012 में हार्ट अटैक के कारण 97 की उम्र में उनका निधन हो गया। उनके शरीर को कानपुर मेडिकल कॉलेज को मेडिकल रिसर्च के लिए दान में दे दिया गया। कानपुर में Captain Dr. Lakshmi Sahgal की याद में इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बनाया गया है। 1998 में उन्हें पद्म विभूषण अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। Captain Dr. लक्ष्मी, जो कि doctor by profession, soldier by choice, एक निस्वार्थ, केयरिंग और समर्पित आत्मा थी। वह हमेशा हमारे दिलों में बनी रहेंगी, जिसने एक बदलाव लाया, इसलिए वो सबसे अलग है। और इसी के साथ मैं इस पूरे विषय को समाप्त करते हुए एक कविता प्रस्तुत करूँगी। Lakshmi Sahgal, a forgotten fighter. Though we know we haven't learnt it all, but even a bit of it can save us from the fall. What we see is only what we know, but even with such hard work, that seed couldn't grow. Born in a wealthy family, there was no need for charity. Despite she knew she had to work hard to make her family proud and guard. Cleared medical with esteem, went to Singapore for big dreams. There the fate had turned itself, fight against the British for themselves. Now she left everything she did and aimed for something she'd never as a kid. What is it? Freedom from British. Entered INA by doing good deeds, showed her potential, which is what they need. Cleared the interview, Lakshmi was waiting for her review. No wonder she got a higher post at first, commanding more than 1500 women, winning everybody's trust. Then she became a colonel, still not a single line for her in any journal. Fought for freedom together, with aim to make India better. Nothing lasts permanently. Everyone needs to go gently. Died on 23rd July 2012, at last making India a better place to dwell. धन्यवाद।